Hello Everyone, तो देखिए subject verb agreement का दो क्लास ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है, और आज ये पार्ट थ्री होगा, ठीक है। तो प्लीज ध्यान से देखेंगे, जो मेहनत कर रहे हैं उसका मतलब बेनिफिट आपको मिलना चाहिए, ठीक है। हमें मिले या ना मिले बट आपका बेनिफिट होना चाहिए। तो ध्यान देंगे, कल लास्ट में जो रूल पढ़ा रहे थे सेवरल बोथ मेनी, ये ऑलवेज कैरी करेगा प्लूरल वर्ब को, है ना, वो हमेशा प्लूरल वर्ब को कैरी करेगा। आज जो है हम लोग कुछ कलेक्टिव नाउन को डिस्कस करेंगे। Collective noun, collective noun, collective noun वाला। अब देखो बोलेंगे सर कलेक्टिव नाउन, तो ये नाउन में कैसे आ गए? एक्चुअली देखो हम क्या बोले थे कि Subject जो होगा कोई सेंटेंस में या तो वो नाउन होगा या प्रोनाउन होगा। तो बिल्कुल जब हम कलेक्टिव नाउन को बारे में भी बोले या प्रोनाउन के बारे में, कलेक्टिव प्रोनाउन नहीं होता है, कलेक्टिव नाउन के बारे में बोले तो कहीं ना कहीं वो Subject को ही रिप्रेजेंट करेगा। तो कलेक्टिव नाउन दो तरीका से है, अगर वो ग्रुप के बारे में बोध कराता है, जैसे एक कॉमन फ्लीट बोले हम लोग, ठीक है ना, बंच बोले, बंच ऑफ कीज नहीं लिख सकते हैं, बंच ऑफ की, ठीक है, वो पूरे चाबी के समूह को ही तो बंच कहते हैं, ठीक ना। तो कलेक्टिव नाउन से भी होता है। तो अगर इंडिविजुअल के बारे में बात करेगा तो प्लूरल को कैरी करेगा, लेकिन पूरा ग्रुप के बारे में इंडिकेट करे तो सिंगुलर को। तो लिखिएगा collective noun such as, such as fleet, F L W T, fleet, comma army, fleet, comma army, comma crowd, crowd, comma committee, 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 C O double M I T E, C O double M I double T E, देख लेना क्या होता है, कमिटी संगठन, है ना, एक committee are singular, are singular, are singular when, when, when the group work together, when the group work together, when the group work together, group work together, when the group work together, when the group work together, when the group work together, है ना। स्टार्ट देखेंगे कलेक्टिव नाउन जैसे कि फ्लीट, आर्मी, क्राउड या कमिटी, ठीक है, ये सब एक जैसे जैसे कलेक्टिव नाउन है और ये सिंगुलर कंसीडर किया जाएगा कब, जब एक ग्रुप में काम करता है तब। ओके, But, but when we, when we talk, talk about, about individual, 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 है ना, individual, it is considered plural, it is considered plural, plural. Example लिख लेंगे इसमें, the jury, the jury has reached the, reached the, reached the decision, ठीक है, the jury has reached the decision. अब देखो ये ज्यूरी किसे कहते हैं पता है? जो न्याय करने वाले जो होते हैं, समूह जो होता है जजों का, उसका जो फैसला देता है, सब कमेटी का जो मेंबर है वो ज्यूरी आता है, ठीक है। तो जब ये इंडिविजुअली यहाँ पे नहीं बता रहा है, ये टुगेदर है, ठीक है ना, तो जब टुगेदर है तो वो क्या कैरी करता है, सिंगुलर है। और जब ये सिंगुलर सब्जेक्ट के फॉर्म में रहेगा तो हमेशा कौन सा वर्ब कैरी करेगा, सिंगुलर वर्ब करेगा। ऑलरेडी बता चुके हैं subject verb agreement में कि सिंगुलर सब्जेक्ट कैरी करता है सिंगुलर में, लेकिन यही रहेगा, है ना, the each jury members have decided to punish him, each jury members have decided, माने प्रत्येक मेंबर को बारे में जब इंडिकेट करेगा, इसका मतलब इंडिविजुअली बोल रहा है तो वो कैसा, प्लूरल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट रूल लिखो, नेक्स्ट रूल डालिएगा, द वर्ड सच एज, ये सब आता है, word such as, word such as, word such as, word such as measles, measles comma mumps, mumps, measles comma mumps are always, are always, are always singular, are always singular and carry, and carry singular verb, and carry singular verb. Words such as measles, mumps are always singular, है ना, एक बीमारी से रिलेटेड हो जाता है जनरली में। जैसे लिख सकते हैं, एग्जांपल लिखो, measles have, M E S C L E S, measles have, measles has, measles has diverse side effect, diverse side effect, Diverse side effects, measles have diverse side effect, ठीक है। चलेंगे देखेंगे हम क्या बता रहे हैं। Word such as measles, mumps, है ना, ये सब आपको दिख जाए। और यानी कि देखो एंड विथ एस, है ना, मिसल्स एस, मम्प्स एस एटसेट्रा, कुछ ऐसे वर्ड जो मिलेंगे जो हमेशा सिंगुलर, लेकिन हमारे माइंड में आएगा क्या कि यहाँ पे तो सर मिसल्स है यानी प्लूरल बात कर रहे हैं, मम्प्स है तो यहाँ जैसे ही देखते हैं तो हम लोग प्लूरल यूज कर देते हैं जो गलत हो जाता है, ठीक ना। ये हमेशा सिंगुलर है और जब सिंगुलर जैसा रिएक्ट करेगा, सिंगुलर जैसा एक्ट करेगा, इसका मतलब कैसा वर्ब कैरी करना चाहिए, सिंगुलर वर्ब, दैट्स ऑल, है ना। नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल पे ध्यान देंगे हम लोग। हाँ, Subject जो होता है ना, subject name is always singular. लिखो, subject name is always singular. Subject, subject, subject's name is singular, subject name is singular and, and carry singular verb, carry singular verb. Subject name is singular and carry singular verb, है ना। जैसे मैथमेटिक्स आर नहीं, mathematics is a good subject, है ना, लेकिन मेरे लिए बेकार, है ना। लिखो English is, English is, English is interesting, interesting, interesting subject, है ना। English is interesting subject, है ना। जनरली ये लैंग्वेज के अंतर्गत में आता है। तो देखेंगे जनरली अगर आपको कहीं पे सब्जेक्ट नेम्स दिखे, जैसे इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स, मैथमेटिक्स, हिंदी, ये सब में अगर जैसे जनरली उसमें डाउट होगा आपको, जैसे मैथमेटिक्स एस लगा हुआ है, सिविक्स एस लगा हुआ है, पॉलिटिक्स एस लगा हुआ है, इथिक्स एस लगा हुआ है, लेकिन आपको कोई एस से लेना देना नहीं है। ये सब एस लगे, चाहे वाई लगे, चाहे जेड लगे, इसमें कोई ऐसा नहीं केसेज होते हैं, ये हमेशा सिंगुलर कैरी करेगा, यानी सिंगुलर सब्जेक्ट के फॉर्म में होगा। तो जब भी मैथमेटिक्स रहे तो mathematics is a good subject, है ना, mathematics is easy, okay, that's all. चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट रूल डालिएगा, नेक्स्ट रूल डालेंगे, नेक्स्ट रूल डालिएगा। The title of book, the title of book, the title of book required singular verb डालो। The title of the book, the title of the book required singular verb, the title of the book, The title of the book, the title of the book, the title of the book required, required singular verb, singular verb. The title of the book required singular verb. The title of the book required singular verb. Example लिख लो, Great Expectation is a good book. ये वो किताब है Great Expectation, Great Expectation, Expectation, Great Expectation is a good book, good book. अब यहाँ आर रहेगा ना तो खत्म कर देंगे, ठीक ना। The Harry Potter is a good work, है ना, जो हैरी पॉटर लिखा हुआ है वो किताब बहुत अच्छा है, तो इज हो जाएगा, ठीक ना। यानी कि यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या समझना है, the title of the book जब है तो वो सिंगुलर सब्जेक्ट को कैरी करेगा। नेक्स्ट रूल डालिएगा, लिखेंगे इफ टू सब्जेक्ट, लिखो next rule, if two subject, if two subjects, if two subjects are joined by, are joined by, if two subjects are joined by as well as, as well as, if two subjects are joined by as well as, the verb will, the verb will, the verb will used according to first subject, according to first subject, according to first subject, है ना। When two subject, जब दो सब्जेक्ट जुड़ा हो, किस चीज से जुड़ा हो बाबू, एज वेल एज से जुड़ा हो। जब दो सब्जेक्ट एज वेल एज से जुड़ा हो तो ये कैसा कैरी करेगा, तो it will carry, if two subjects are joined by as well as, the verb will used according to the first subject. जैसे example, Rohan as well as, as well as his friends, his friends, his friends, live होगा कि लिव्स होगा, lives in Mussoorie, lives in Mussoorie, lives in Mussoorie.
देखेंगे क्या बताएँगे हम कॉन्सेप्ट यहाँ पे, है ना। इफ टू सब्जेक्ट, यदि दो सब्जेक्ट एज वेल एज से जुड़ा हो, ज्वाइंट किसके द्वारा है, as well as, as well as से जुड़ा है, द verb will use, verb जो प्रयोग होगा किसके आधार पे, तो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट सब्जेक्ट। चलो उदाहरण से समझते हैं। यहाँ पे Rohan, Rohan is the name of व्यक्ति, है ना, and this is proper noun, ठीक है। As well as is the term which is use for joining, जिसको कंजक्शन कहेंगे। हिज फ्रेंड्स, ये फ्रेंड्स जो है, फ्रेंड्स जो होता है वो कॉमन नाउन में आ जाता है, ये भी सब्जेक्ट है। तो ई हो गया फर्स्ट सब्जेक्ट, ई हो गया सेकंड सब्जेक्ट, लेकिन verb का प्रयोग फर्स्ट के आधार पे, तो ई सिंगुलर है इसीलिए लिव्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसके आधार पे हम लोग करते हैं, है ना, इसका, अ, ये हो गया। नेक्स्ट रूल लिखो, नेक्स्ट रूल डालो, लिखो इफ द सब्जेक्ट, यहू एरर में है, if the subject, the subject, if the subject, है ना, मेनी के बाद ए का प्रयोग होगा, क्या होगा, देखो इफ अ सब्जेक्ट है ना, लिखो द सब्जेक्ट है ना, फिर मेनी से शुरू होगा, और मेनी के बाद ए है और डैश में कुछ भी रहे, ठीक ना, is always, is always, always followed by, followed by singular subject, followed by singular verb बाबू, फॉलोड बाय सिंगुलर verb, ये हमेशा सिंगुलर verb के द्वारा फॉलोड किया जाएगा। कब, जब कोई सब्जेक्ट है मेनी, जैसे example many a man was waiting there, लिखो example many a man was waiting there, many a man, many a man was waiting there, was waiting there, many a man was waiting there. देखेंगे कॉन्सेप्ट क्या है, है ना, सब्जेक्ट, जैसे सब्जेक्ट के फॉर्म में यहाँ क्या बता रहा है, है ना, सब्जेक्ट के फॉर्म में क्या बता रहा है, एक्चुअली में सब्जेक्ट के फॉर्म में क्या बता रहा है, मेनी अ से स्टार्ट किया जाए और इसके बाद जो ब्लैंक है, ब्लैंक मतलब क्या है कि आगे का जो सेंटेंस होगा तो ये क्या करेगा, हमेशा, ये हमेशा जो कैरी करेगा वो कैसा होगा, तो सिंगुलर verb को ही कैरी करेगा, ठीक है ना। मेनी अ मैन, तो देखो मेनी अ लगा दिया, आगे स्टार्ट किया है, ए मैन जो है बाबू, तो ए मैन हो चाहे कोई भी हो, यहाँ कंडीशन बता रहा है सिंपली कि मेनी अ के बाद कोई भी सेंटेंस हो तो वो हमेशा कौन सा verb को कैरी करेगा, सिंगुलर verb, इसलिए many a man was waiting there, तो इसीलिए वाज का वर्ड नहीं। ओके चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट रूल आ जाओ।
देखो उस वाला में बहुत सारा आएगा जो रूल पढ़ा दिए थे पहले वाला, together with, along with, with, ये सब ना, है ना, उसमें अगर बार बार लिखवाने की जरूरत नहीं है, इसलिए जो लिखवाया गया था उस समय स्टार्टिंग में वो बहुत जरूरी हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट लिखो तो हाँ, ए लार्ज नंबर ऑफ, हाँ ए नंबर ऑफ के बाद नेक्स्ट रूल डालिएगा, नेक्स्ट रूल डालेंगे, है ना, इसको मिटा देते हैं। अब जब हम साइड होते हैं तो उस समय स्क्रीनशॉट ले लिया करो जिसको जरूरत है, है ना। रूल्स होता है कुछ कुछ है, यही दिक्कत होता है ये सब बोर्ड में, डिजिटल बोर्ड में ये सब लफड़ा नहीं है। लिखो, ये पढ़ाए होंगे तुमको, number of, lot of, large number of, large number of, और इन सभी के पहले ए आ जाए, यानी a number of, a lot of, a large number of, तो ए रहने पर ए जो कैरी करेगा, क्या कैरी करता है? प्लूरल वर्ब कैरी करता है। क्या कैरी करता है? प्लूरल वर्ब कैरी करता है, ठीक है। लेकिन इसी में एक और कॉन्सेप्ट है बाबू, अगर ए नंबर ऑफ मतलब कि number of, lot of, large number of, large number of, और इन सब के पहले क्या है? द का प्रयोग है, दी का प्रयोग है, दी का प्रयोग है, तो ये कौन सा वर्ब को कैरी करेगा बताओ? सिंगुलर वर्ब। कैसा? सिंगुलर वर्ब को कैरी करेगा। कब? जब द लगा हुआ है, ठीक है ना। जैसे लिखो एग्जाम्पल में लिख लेंगे, ए नंबर ऑफ, यहां पे लिख लेते हैं ये वाला के, a number of, a number of soldiers, soldiers were injured, injured during war, during war. A number of soldiers were injured during war. और यहां क्या है, यहां लिखेंगे the lots of money, the lots of money is spent for education, for education, lots of money is spent for education. तो देखो द लॉट्स ऑफ आ गया है ना, द लॉट्स ऑफ आ गया। देखो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, कॉन्सेप्ट क्या कहता है, ठीक है, subject verb agreement का एक कॉन्सेप्ट है, number of, lot of, large number of, अगर इन सब के पहले ए का प्रयोग किया गया है तो याद रखना ए सब कैसा वर्ब को कैरी करेगा, प्लूरल वर्ब को कैरी करेगा। लेकिन अगर यही सब कॉन्सेप्ट दिया है number of, lot of, large number of, और इन सब के पहले द का प्रयोग किया गया है तो सिंगुलर वर्ब को कैरी करेगा, सिंगुलर वर्ब को कैरी करेगा तो समझ रहे हैं, बस यही। आगे बढ़ो और कॉन्सेप्ट में क्या बता रहा है, द सब्जेक्ट यूज सिंगुलर। हाँ लिखोगे व्हेन द एडजेक्टिव लाइक, लिखेंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लिखो when adjective such as, when an adjective, when an adjective such as, such as, when an adjective such as much, much, comma less, little and more, little and more are used as noun, are used as noun, are used as noun. सुनो, when an adjective such as much, less, little and more are used as noun, then, then, then it require, it required singular verb, it require singular verb. ये क्या रिक्वायर करेगा? सिंगुलर वर्ब को रिक्वायर करता है। It require singular verb. Example लिख लेंगे, लिखो Little good habit, little good habit, little good habit, little good habit, little good habit makes our life easy. Little good habits make our life, makes our life happy, makes our life happy. Good habits जो है ना एडजेक्टिव में आ जाएगा। कैसे? एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी पढ़े ना, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी गुणवाचक विशेषण है, ठीक ना। रुको, फिर इसमें एक और एग्जांपल लिख सकते हैं, less than, less than a lakh of rupee, less than a lakh of rupee is required, rupee is required, rupee is required. देखिए कह रहा है when an adjective such as much, less, little and more are used as noun, इसका प्रयोग नाउन के रूप में करते हैं तो ये क्या रिक्वायर करेगा? सिंगुलर वर्ब को रिक्वायर करेगा। जैसे लिटिल गुड हैबिट्स मेक्स, ये वर्ब का पांचवा रूप है कि नहीं, तो, तो सिंगुलर ही हो गया। Less than a lakh of rupee is singular ही है, ठीक। तो ये क्या बता रहा है, देखो यहाँ पे लेस एडजेक्टिव, तो यहाँ पे जैसे क्वांटिटी है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी जिसको कहते हैं, ऊपर में हो गया good habits, adjective, adjectivity of quality of adjective या एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी बोलो उसको, है ना, गुणवाचक विशेषण है, ठीक है। तो ये मतलब पूरा subject verb agreement का मतलब इतना ही कॉन्सेप्ट है, subject verb agreement से, ठीक ना। और इससे अब क्या करेंगे, जो सवाल आपको दिया गया है पीवाईक्यू में उसको बनाना कोशिश करेंगे, ठीक है ना। और इसमें थोड़ा बहुत हम लोग मॉडल्स का यूज पढ़ लेंगे तो अच्छा होगा। मॉडल्स का प्रयोग कहाँ कहाँ करते हैं इसी लेक्चर में हम बता दें तो अच्छा होगा। और, और नहीं तो अभी कुछ पैस क्या बोलते हैं उसको, आ, फ्रेजियल वर्ब आता है, कुछ कॉमन फ्रेज है जिससे सवाल पूछा जाता है, उसका मैंने कलेक्शन किया हूँ और आपको बता देना चाहिए, ठीक है। कुछ कॉमन फ्रेज है जिसका बार बार यूज होता है, उससे भी हम लोग देखेंगे। फुल स्टॉप पंक्चुएशन तुम लोग का नहीं है सिलेबस में। हाँ, मॉडल्स हम लोग एक बार थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। टोटल मॉडल्स होता है थर्टीन होता है, ऑलरेडी हम पहले बता चुके हैं, उससे भी सवाल आता है हम लोग का मॉडल्स वर्ब से। इसका एक करेंगे, स्क्रीनशॉट का जरूरत है तो स्क्रीनशॉट लेंगे।
मॉडल्स में कुछ कुछ का प्रयोग होता है। मॉडल्स तो कल ऐसे वर्ब का जो हम क्लासिफिकेशन पढ़ा रहे थे पहला लेक्चर में, उसमें पूरा हम डिस्कस किए थे पहला लेक्चर के केस में, है ना। एक्जुलरी वर्ब होता है, तो जैसे कि कॉमन मॉडल्स यूजेस लिख लो, है ना, कुछ कुछ मॉडल्स का यूजेस हम लोग बताते हैं। छेड़छाड़ नहीं रखो उसको, हो गया अब इसका। कॉमन हेडिंग डालेंगे modals, M O D A L S.